Welcome to ITI mechanical Guru. POT की हमारी क्लासेस चल रही हैं, तो आज की video को हम शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, objective is an important characteristics of a good test if affect both validity and blank of test score. उद्देश्य की एक अच्छी परीक्षा की महत्वपूर्ण विशेषता है। यह परीक्षण स्कोर की वैधता और खाली स्थान दोनों को प्रभावित करता है। ऑप्शन है इसके हमारे मोटिवेशन यानी प्रेरणा, स्ट्रक्चर संरचना, रोबस्टनेस मजबूती, रिलायबिलिटी विश्वसनीयता। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा विश्वसनीयता। जो परीक्षण का स्कोर होता है उसकी वैधता और विश्वसनीयता दोनों को प्रभावित करता है। क्या करता है? प्रभावित और उद्देश्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which classroom arrangement is most effective when a class needs group work. जब कक्षा को समूह के काम की आवश्यकता होती है तो कौन सी कक्षा की व्यवस्था सबसे प्रभावी होती है? ऑप्शन है सी शेप्ड, सी आकार की, राउंड टेबल, क्लस्टर और row and column, row and columns. तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा क्लस्टर, क्योंकि जब भी कक्षा में समूह के काम की आवश्यकता होती है तो क्लस्टर जो व्यवस्था होती है वह सबसे ज़्यादा प्रभावकारी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, a counsellor can not blank. एक काउंसलर खालिस्तान नहीं कर सकता है। ऑप्शन है express his view to the counselee, counselee के प्रति अपना विचार व्यक्त करना, make decision for the counselee, counselee के लिए निर्णय लेना, set up goals for the counselee, counselee के लिए लक्ष्य निर्धारित करना और express views of others to the counselee, counselee को दूसरों के विचार व्यक्त करना। तो इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा option B, make decisions for the counselee, counselee के लिए निर्णय लेना। यह एक काउंसलर नहीं कर सकता है क्योंकि जो काउंसली होता है वह खुद ही निर्णय लेता है, काउंसलर नहीं ले सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a student has been caught peeping into another student's paper during a class test. Upon questioning, the student says that he या she was unwell and could not prepare for the test. The student is otherwise a hard worker. What will you, you do in the situation? Class test के दौरान एक छात्र दूसरे छात्रों के पेपर में झांकता हुआ पकड़ा गया। पूछताछ करने पर छात्र का कहना है कि वह अस्वस्थ था और परीक्षा की तैयारी नहीं कर पाया था। छात्र अन्यथा एक मेहनती कार्यकर्ता है। इस स्थिति में आप क्या करेंगे? Listen to the student and let go, छात्र की बात सुनकर जाने देंगे। Listen to the student and Such a behaviour was not expected from him her. छात्र की बात सुने और कहें कि उससे ऐसे व्यवहार की अपेक्षा नहीं थी। वार्न द स्टूडेंट स्ट्रिक्टली, छात्र को सख्ती से चेतावनी देंगे। एंड एक्सपेल द स्टूडेंट, छात्रों को, छात्र को निष्कासित करेंगे। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा वार्न स्टूडेंट स्ट्रिक्टली, छात्र को सख्ती से चेतावनी देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when a learner after completion of her his study keeps updating himself through concerted effort he she is a blank. जब एक शिक्षार्थी अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद खुद को लगातार प्रयासों के माध्यम से अवगत रखता है तो वह एक खालिस्तान होता है। ऑप्शन है ओपन लर्नर खुला विद्यार्थी, डिस्टेंस लर्नर दूरस्थ विद्यार्थी, कंटिन्यूअस लर्नर निरंतर विद्यार्थी या शिक्षार्थी और लाइफ लॉन्ग लर्नर आजीवन शिक्षार्थी। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा लाइफ लॉन्ग लाइफ लॉन्ग लर्नर आजीवन शिक्षार्थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of these three national boards in open. इन तीन राष्ट्रीय बोर्डों में से कौन सा खुला है? ऑप्शन है सीबीएसई, आईसीएसई, एनआईओएस और नन ऑफ दीज। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा एनआईओएस। एनआईओएस यह एक खुला ओपन यूनिवर्सिटी है या एक खुला विश्वविद्यालय है या राष्ट्रीय बोर्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the important consider consideration that banks take into account while lending. ऋण देते समय बैंक क्या महत्वपूर्ण बातें ध्यान में रखते हैं? ऑप्शन है सेफ्टी सुरक्षा, लिक्विडिटी नकदी, पर्पज उद्देश्य और ऑल ऑफ दी ये सभी। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा ये सभी, क्योंकि जब भी कोई भी बैंक ऋण देता है तो वह सुरक्षा की गारंटी लेता है, नकदी देता है तो वह सोचता है कि वापस कैसे मिलेगी और उसके उद्देश्य होते हैं कुछ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what is the objective of stand up India mission. Stand up India mission का क्या उद्देश्य है? ऑप्शन है एस्टेब्लिश एंटरप्रेन्योर्स उद्यमी स्थापित करना, गिव लोन एबव पाँच लाख टू दस लाख, पाँच लाख से के से ऊपर दस लाख रुपए तक का ऋण देना, help S C and S T and women minority अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति और अल्प महिला अल्पसंख्यकों की मदद करना, set up green field business green field उद्यम स्थापित करना। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा एस्टाब्लिश एंटरप्रेन्योर्स उद्यमी स्थापित करना स्टैंड अप इंडिया मिशन का उद्देश्य है। ये क्वेश्चन जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि करंट अफेयर्स में भी ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है, तो आपको ध्यान रखना है। जितने भी मिशन चल रहे हैं भारत सरकार के वो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Of the four P S of marketing, which one deals with the having a clear understanding of what you are offering. विपणन की फोर पी एस में से कौन सा आपकी पेशकश की स्पष्ट समझ से संबंध रखता है? ऑप्शन है प्लेस जगह, प्रोडक्ट उत्पाद, प्राइस मूल्य, प्रमोशन विज्ञापन। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा प्रोडक्ट यानी उत्पाद। उत्पाद से यह पेशकश की स्पष्ट समझ से संबंध रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, interactivity in online materials is mostly done by inclusion of blank. Online सामग्रियों में अंतरक्रियाशीलता ज़्यादातर खालिस्तान को शामिल करने से की जाती है। ऑप्शन है टेस्ट एंड असेसमेंट, परीक्षा और आकलन, एकेडमिक काउंसलिंग, शैक्षणिक परामर्श, ऑडियो वीडियो और email and support from teachers, शिक्षकों से ईमेल और समर्थन। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है audio and video. Audio video इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not a teaching triad. निम्नलिखित में से कौन एक शिक्षण ट्रायड नहीं है? ऑप्शन है सब्जेक्ट मैटर विषय वस्तु, टीचिंग टेक्निक शिक्षण तकनीक, सोशल टेक्निक सामाजिक तकनीक और मैनेजमेंट टेक्निक प्रबंधन तकनीक। तो इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सोशल टेक्निक। सोशल टेक्निक यानी सामाजिक जो तकनीक है वह एक शिक्षक शिक्षण ट्रायड नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैच द फॉलोइंग, निम्नलिखित को मिलाएं। तो यहाँ पर आपको इस प्रकार के जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न है या एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं वो आपको आएंगे, तो आपको इनको मिलाना है। इंट्रिंसिक मोटिवेशन यानी आंतरिक अभिप्रेरणा, और इसका दिया है desire to learn comes from within the learner himself, अधिगम की इच्छा स्वयं सीखने वाले के भीतर से आती है। सेकंड है एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन यानी बाह्य अभिप्रेरणा, acquired by training in an institution under the guidance of an instructor, एक अनुदेशक के मार्गदर्शन में एक संस्थान में प्रशिक्षण द्वारा अर्जित की जाती है। फॉर्मल एजुकेशन यानी औपचारिक शिक्षा, required by observation and guidance within one's own family and neighbourhood, अपने परिवार या पड़ोस के भीतर अवलोकन और मार्गदर्शन द्वारा अर्जित की जाती है। और अनौपचारिक शिक्षा, desire to learn included created in the learner by means of external method, अधिगम की अधिगम की शिक्षा बाह्य विधियों के माध्यम से सीखने वालों में उत्पन्न की जाती है। Which of the following pair is correct, इनमें से आपको जो सही युग्म मिले थे वह आपको बताना है।
तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा ये ये वाला राइट आंसर है। फर्स्ट जो आप देख रहे हैं रोमन अंकों में लिखा है, फर्स्ट का जो है वो यहाँ पे इसका ऑप्शन है पी वाला, पी वाला इसका फर्स्ट फर्स्ट का पी हो जाएगा। जैसे इसका ये सही दिया है बिल्कुल। इंस्ट्रक्शन, मोटिवेशनल, आंतरिक अभिप्रेरणा, desire to learn comes from within the learner himself, यानी जो आंतरिक अभिप्रेरणा होती है वह अधिगम की इच्छा स्वयं सीखने वाले के भीतर से आती है। ठीक है, सेकंड का एस है, सेकंड क्या दिया है, बाह्य अभिप्रेरणा, तो इसका हमारे लिए एस है। एस का क्या है, अधिगम की इच्छा बाह्य विधियों के माध्यम से सीखने वालों में उत्पन्न होती है, तो ये हमारा हो जाएगा बाह्य अभिप्रेरणा। थर्ड है हमारा, थर्ड का है क्यू, थर्ड कहाँ पे है, थर्ड ये है फॉर्मल एजुकेशन यानी औपचारिक शिक्षा। इसका क्या दिया है हमारे आंसर, इसका दिया है हमारे लिए क्यू, इसका हो जाएगा एक अनुदेशक के मार्गदर्शन में एक संस्थान में प्रशिक्षण द्वारा अर्जित की जाती है, वो कहलाती है औपचारिक शिक्षा। लास्ट है हमारी फोर्थ नंबर पर अनौपचारिक शिक्षा या इंफॉर्मेशन एजुकेशन, तो इसका जो राइट आंसर है वो आर. आर कहाँ पर है, आर हम आपको देखना है कहाँ पर है, आर ये है। तो इसका जो राइट आंसर है अपने परिवार या पड़ोस के भीतर अवलोकन और मार्गदर्शन द्वारा अर्जित की जाती है, वो क्या कहलाती है अनौपचारिक शिक्षा। इस प्रकार का क्वेश्चन भी आपको परीक्षा में देखने को मिलेगा, आपको ध्यान रखना है। इस प्रकार के क्वेश्चन में काफ़ी कंफ्यूज होते हैं, परीक्षा में आपको व्यवस्थित मिलेगा, यहाँ पर ऐसा दिया गया है लेकिन परीक्षा में आपको व्यवस्थित मिलेगा, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, causes of bad mannerism found in instructor are, अनुदेशक में पाए जाने वाली बुरी विचार शैली के क्या कारण हैं? लेक ऑफ कॉन्फिडेंस, आत्मविश्वास की कमी, इम्प्रॉपर लर्निंग सिचुएशन, अनुचित अधिगम स्थिति, पुअर सब्जेक्ट नॉलेज, अल्प विषय ज्ञान और पुअर पुअर हेल्थ कंडीशन, खराब स्वास्थ्य स्थिति, नर्वसनेस, घबराहट। Which of these statement are correct, इनमें से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन है first third and fourth, first third and five, first second third and five, first second third fourth and five. तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा option D, first second third fourth and five. ये सभी अनुदेशक में पाए जाने वाली बुरी विचार शैली के कारण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, psychology is the science of human behaviour, it includes studying human behaviour having five known bases. Which of the following is not a known base of psychology. मनोविज्ञान मानव व्यवहार का विज्ञान है, इसमें पांच ज्ञात आधारों वाले मानव व्यवहार का अध्ययन शामिल है। निम्नलिखित में से कौन सा मनोविज्ञान का ज्ञात आधार नहीं है?
ऑप्शन है फिजिकल, भौतिक, कल्चरल, सांस्कृतिक, पॉलिटिकल, राजनीतिक, एनवायरमेंटल, पर्यावरणीय। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा राजनैतिक। राजनैतिक में जो है वो मनोविज्ञान का ज्ञात आधार नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in educational psychology which of the following is not a major area of individual difference among trainees. शैक्षिक मनोविज्ञान में निम्नलिखित में से कौन सा प्रशिक्षुओं के बीच व्यक्तिगत अंतर का एक प्रमुख क्षेत्र नहीं है? ऑप्शन है फिजिकल, भौतिक, कल्चरल, सांस्कृतिक, पॉलिटिकल, राजनीतिक और एनवायरमेंटल, पर्यावरणीय। तो इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पॉलिटिकल यानी राजनीतिक। ये भी शैक्षिक मनोविज्ञान में निम्नलिखित में से प्रशिक्षुओं के बीच व्यक्तिगत अंतर का एक प्रमुख क्षेत्र नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैच द फॉलोइंग, निम्नलिखित को मिलाएं। लॉस ऑफ मेमोरी, स्मृति के जो नियम, डेफिनेशन या परिभाषा है। लॉ ऑफ रिलेंसी, अभिनवता का नियम। If the event has occurred recently it remains in the mind of longer time, यदि घटना हाल ही में हुई है तो यह लंबे समय तक मस्तिष्क में बनी रहे। इस प्रकार के आपको ऑप्शन दिए हैं, आपको ये बताना है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है, तो इसमें से आपको ये बताना है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा बी वाला। अब बी वाला इसमें है तो इसको देखना कैसे है, इसका फर्स्ट का पी दिया है तो ये राइट है। फर्स्ट का पी, फर्स्ट है लॉ ऑफ रिसेंसी, अभिनवता का नियम। अभिनवता का नियम है जो वो हमारा इसका राइट आंसर है P. If the event has recently it remains in the mind of longer time, यदि घटना हाल में ही हुई है तो यह लंबे समय तक मस्तिष्क में बनी रहती है। सेकंड का है आर, सेकंड क्या दिया है, लॉ ऑफ प्राइमरी, प्राथमिकता का नियम। तो इसका जो है वो है हमारा answer the impact into our mind at earlier stage of our work remain longer, प्रभाव हमारे कार्य के पूर्व चरण में हमारे मस्तिष्क में लंबे समय तक रहता है। और थर्ड का दिया है क्यू, थर्ड है हमारा लॉ ऑफ स्ट्रेंथ, सामर्थ्य का नियम। तो इसका हमारा दिया है क्यू, क्यू क्या है, जो सामर्थ्य का नियम है वो है the the events having a strong impact on our mind last longer, हमारे मस्तिष्क पर एक प्रबल प्रभाव डालने वाली घटनाएं लंबे समय तक मस्तिष्क में बनी रहती हैं, ये कहलाता है सामर्थ्य का नियम। हमारा which of the following is not a type of deliberate learning, निम्नलिखित में से कौन सा सायासपूर्ण अधिगम का एक प्रकार नहीं है? ऑप्शन है रोट लर्निंग, परिपाटी अधिगम, ट्रायल एंड एरर लर्निंग, प्रयास और भूल अधिगम, रेशनल लर्निंग, बुद्धि संगत अधिगम और इररेशनल लर्निंग, तर्कहीन अधिगम। तो हमारा इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा इररेशनल रेशनल लर्निंग, तर्कहीन अधिगम सायासपूर्ण अधिगम का एक प्रकार नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Consider the following statements about principles of teaching. शिक्षण के सिद्धांतों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ऑप्शन है teaching from simple to complex, सरल से जटिल की ओर शिक्षण, teaching from unknown to unknown, ज्ञात से अज्ञात की ओर शिक्षण, teaching from parts to whole, भागों से संपूर्ण की ओर शिक्षण, teaching from indefinite to definite, अनिश्चित से निश्चित की ओर शिक्षण। Which of these statement are correct, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है आपको ये बताने हैं। ऑप्शन दिए हैं one two and three, two three and four, one two and four, one two three and four. तो इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा one two and four. One two and four जो है इनमें से सही है। वन में क्या है, सरल से जटिल की ओर शिक्षण सही होता है, ज्ञात से अज्ञात की ओर सही होता है और अनिश्चित से निश्चित की ओर शिक्षण सही होता है। भागों से संपूर्ण की ओर शिक्षण ये नहीं होता है शिक्षण में। नेक्स्ट क्वेश्चन है what should be lettering size for main heading while writing on chalkboard. Chalkboard पर लिखते समय मुख्य शीर्षक के लिए अक्षर का आकार क्या होना चाहिए? ऑप्शन है 50 टू 60 एम एम, 50 से 60 मिलीमीटर, 30 टू 40, 30 से 40 मिलीमीटर, 25 एम एम और 10 टू 20 एम एम, 10 से 20 मिलीमीटर। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है 50 से 60 मिलीमीटर। 50 से 60 मिलीमीटर जब भी हम चाक बोर्ड पर लिखते हैं तो उसके मुख्य शीर्षक होता है, उसके अक्षर का जो आकार होता है वो 50 से 60 मिलीमीटर होना चाहिए। लास्ट क्वेश्चन है हमारा, consider the following statements about principle of learning. अधिगम के सिद्धांतों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। लर्निंग रिजल्ट्स फ्रॉम स्टिमुलेशन, अधिगम उद्दीपन का परिणाम होता है। Learners learn when they are willing to learn, अधिगमकर्ता तभी सीखते हैं जब वे सीखने का इच्छुक होता है। Early success decreases chances chance for effective learning, प्रारंभिक सफलता प्रभावी अधिगम के लिए अवसर घटाती है। और learning is based on past experience, अधिगम अतीत के अनुभवों पर आधारित होता है। Which of these statement are correct, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है ये आपको बताना है। One two and three, two three and four, one two and four, one two three and four. तो इसमें से आपको बताना है। तो इसमें से जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा वन टू एंड फोर। जो वन टू एंड फोर हैं वह हमारे जो कथन है वो सही है। वन टू वन में क्या अधिगम उद्दीपन का परिणाम होता है, टू में है अधिगम का तर्क कर्ता तभी सीखते हैं जब वे सीखने के इच्छुक होते हैं, और फोर में है अधिगम अतीत के अनुभव के आधार पर आधारित होता है। तो ये सभी सत्य हैं और बाकी का जो थर्ड है वो हमारा असत्य है।
तो यहाँ पर हमारे top ten, top twenty question complete होते हैं POT के। और यदि आपको video अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. जय हिंद।